नाइन्थ स्टैंडर्ड वाले स्टूडेंट, स्टार्टिंग में दो इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहली बात तो आप अपना टेलीग्राम जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है और नाइन्थ स्टैंडर्ड का मैंने सेपरेट टेलीग्राम बनाया हुआ है, तो फटाफट उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि आपसे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट आएगा मैं आप तक फटाफट फटाफट भेज दूंगा। एंड दूसरी बात गाइस कि मुझे ये पता चले कि नाइन्थ के बच्चे आ चुके हैं, उनके लिए आप दो चार दिनों के बाद उनके लिए भी, जैसे बाकी क्लास के लिए हम इंजीनियरिंग, डिप्लोमा, ट्वेल्थ, इलेवन, टेंथ के लिए काम करते हैं, वैसे इस सेमेस्टर में हम नाइन्थ वालों के लिए भी काम करेंगे। इसीलिए गाइस बस आपको क्या करना है, अपना नाम और अपना प्लेस, जितने भी नाइन्थ के बच्चे हैं, बस एक सेकंड लगेगा गाइस, फटाफट फटाफट लिख दोगे तो मेरे अंदर एक मोटिवेशन आएगा। और जो बच्चे आपके दोस्त हैं उनको भी बोलो मैं देखना चाहता हूं नाइन का पावर कितना है गाइस, फटाफट फटाफट अपना नाम और जगह का नाम, बस इतना दो चीजें लिख दो। अब बात करते गाइस कि नाइन्थ स्टैंडर्ड में आप सभी को पता है कि ये बच्चे जो भी आप हो एट स्टैंडर्ड से नाइन्थ में गए हो, और एट से नाइन्थ में जाने के बाद बहुत सारी चीजें अचानक में चेंज हो जाती है। ये आपके सर समझते हैं, हो सकता है पेरेंट्स ना समझे, पर मुझे ये पता है कि एट से नाइन्थ में जाने के बाद बहुत सारी चीजें अचानक में चेंज हो जाती है। जैसे चेंज होने की अगर मैं बात करूं तो अलजेब्रा और ज्योमेट्री दोनों अलग, देन इसके बाद लैंग्वेजेस में भी लैंग्वेजेस में भी बहुत सारी चीजें ऐड हो जाती है जो बच्चों के लिए बहुत सारी चीजें स्पेशल होती है। फिर इसका एसएसटी, देन साइंस में भी, साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो ये अलग तरीके से हो जाता है कंपेयर टू पीछे वाला जो हमारा एट स्टैंडर्ड सेवन स्टैंडर्ड था। तो ओवरऑल देखा जाए कि बहुत सारी चीजें एट के कंपैरिजन सेवन के कंपैरिजन में थोड़ा डिफिकल्ट लेवल पे आ जाता है। और यहाँ जो पेपर का पैटर्न होता है वो same to same tenth standard की होता है। अगर मैं बात करूं, बहुत सारे बच्चे आज तक उन्होंने दो ढाई घंटे का पेपर बैठ के नहीं लिखा था, बट आप सभी को पता है कि आपने लैंग्वेजेस का पेपर तीन घंटे लिखा था, और इन तीन घंटों के अंदर बहुत सारे बच्चों का कमर दर्द होने लगा, किसी का सर दर्द होने लगा, किसी के हाथ में स्वेलिंग हो गया था, कोई किसी से पेन नहीं चल रहा है, इतने सारे इश्यू। सही बोल रहा हूं कि नहीं, कमेंट करके मुझे जरूर बताना। देखिए गाइस, इसीलिए ना मेरे अपने ऑफलाइन बैच में मैंने क्या किया था पता है कि हमारे यहाँ हमेशा ऐसा यही रूटीन है कि जब भी बच्चों का एग्जाम है उसके 15 डेज पहले अपना एग्जाम रखो, जिससे बच्चों को एक बार लिखने की हैबिट बने। इसीलिए हमने क्या किया था कि 15 टू 20 डेज पहले अपने यहाँ तीन घंटे का लैंग्वेजेस का पेपर रखा था, क्योंकि मुझे पता था कि नाइन्थ वाले बच्चे पहले बार, पहली बार तीन घंटे का पेपर लिखेंगे। तो उसमें मैंने वो हाल देखा, किसी का कमर दर्द हो रहा है, किसी को लिखने में बहुत बोर लग रहा है, किसी का सर दर्द हो रहा है, ऐसी बहुत सारी चीजें। और इसके कारण क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों का पेपर छूट जाता है, बहुत सारे बच्चों का पेपर छूट जाता है। और ये सिंपल सी बात है, कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है। जब बच्चे पहली बार ये चीजें करने जाते हैं तो उन्हें ये फील होता है, तीन घंटे की तो मूवी होती है और यहाँ तीन घंटा पेपर लिखना रहता है। और ये सभी चीजें पहली बार नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए होता है। इसलिए जो बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको आता है बट उनके हाथ में स्वेलिंग हो जाती है, हाथ पेन करने लगता है, हाथ उनका चलता नहीं है, ऐसे बहुत सारे इश्यू, और जिनके कारण उनका पेपर क्या होता है, छूट जाता है। तो गाइस अगर आपकी स्पीड आपको समझ में आ गई है कि भाई मेरे से ये प्रॉब्लम हो रहा है, मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे कुछ बढ़ाना चाहिए, तो मैं एक ही चीज बोलूंगा, इस फेस्टिवल में, फेस्टिवल का जो आपको वेकेशन मिले इसमें थोड़ा लिखने का प्रैक्टिस करो, स्पीड को थोड़ा बढ़ाने का ट्राई करो, हैंडराइटिंग अच्छा करके, ओके। बट यहाँ एक चीज बोलूंगा कि हैंडराइटिंग अच्छा करना मतलब हैंडराइटिंग टाइपराइटर जैसा रहे ये जरूरी नहीं है। हैंडराइटिंग मतलब जो आपका पेपर है वो नीट और क्लीन रहे, बस इतना जरूरी है गाइस। तो अगर आप समझ चुके हो कि आप तीन घंटे पेपर नहीं लिख पा रहे, थोड़े अपने स्पीड को बढ़ाओ, उसके लिए डेली एक पेज लिखना स्टार्ट करो, थोड़ा थोड़ा घर पे पेपर लिखना स्टार्ट करो, जिससे आपकी प्रैक्टिस बढ़ना, जिससे आपका जो मतलब कि जो नेचर था, नेचर मतलब हाथ वाला नेचर जो कर नहीं पा रहे थे, जो हैबिट थी, वो हैबिट धीरे धीरे चेंज होती जाएगी और ये हेल्प करेगा नेक्स्ट सेमेस्टर एग्जाम में और टेंथ स्टैंडर्ड में तो बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। इसके साथ ही गाइस बहुत सारे बच्चों का मुझे ये पता चलता है कि वो क्या करते हैं कि एसएसटी के अंदर, एसएसटी छोड़ो, मैं सबसे पहले लैंग्वेजेस की बात कर लेता हूं। लैंग्वेजेस में वो पॉइंट में आंसर लिखते हैं, अगर ऐसे रहा कुछ भी रहा तो पॉइंट में लिखते हैं। भाई अगर ऐसा लिख रहे हो तो वहां मार्क्स कट होने के चांसेस है। वो अलग बात है टीचर अभी स्कूल लेवल पे हो सकता है ना कट करे, बट वो कट करने के पूरे चांसेस, उसको पैराग्राफ में लिखो। पॉइंट में हमेशा किस में लिखा जाता है, साइंस के अंदर। साइंस के अंदर अब साइंस में मार्क्स क्यों कट होता है, साइंस में आप पॉइंट वाइज नहीं लिख रहे तो मार्क्स कट होगा, डायग्राम्स नहीं ड्रॉ करोगे तो मार्क्स कट होगा। देखो जहां डायग्राम्स नहीं दिया हुआ है फिर भी आपको लगता है कि यार इसका डायग्राम बुक में दिया था तो मुझे ड्रॉ करना चाहिए, तो भाई पक्का ड्रॉ करो, तो वो पॉइंट्स लिखो, उसके साथ डायग्राम ड्रॉ करो। मैं क्या करता था पता है, 9th और टेंथ में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस रहते हैं जिसमें कंपलसरी नहीं था डायग्राम ड्रॉ करना, फिर भी मैं डायग्राम ड्रॉ करता था, क्योंकि जो पेपर चेक करने वाला बंदा था उसके लिए चीजें आसान हो जाती है और उसको लगता है यार इसको सब कुछ आता है, बहुत अच्छे से आता है। और भले आपने बीच में एक पॉइंट गायब कर दिया, एक पॉइंट गायब कर दिया, फिर भी आपने डायग्राम्स और डायग्राम्स बना और बहुत अच्छी तरीके से लिखा, एकदम पॉइंट वाइज साइंस के क्वेश्चन लिखे हुए, आंसर लिखे हुए, तो भाई आपको क्या होगा, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। देखो हमेशा बहुत सारे बच्चे पूरा अच्छी तरीके से, मतलब बहुत सारे बच्चे लिखते बहुत अच्छा है, लिखते बहुत अच्छा है, बट आप सबसे हटके लिखोगे ना, एक पॉइंट कम भी लिखोगे फिर भी पूरे मार्क्स मिलेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो पूरा आंसर लिख रहे हैं पर उनके लिखने का तरीका सही नहीं है, इसीलिए उनके मार्क्स कट जाते हैं। देखोगे आप जाके देखो, हो सकता है एग्जाम के बाद जब पेपर मिलेंगे तो उसे मैच करना आपको समझ में आ जाएगा। तो भाई ये गलतियां अगर आपने अभी के एग्जाम में दोहराई है तो अब इसको वेकेशन के टाइम और इसके बाद वाले एग्जाम में क्या करना है, आपको चेंज करना है और इसके लिए प्रैक्टिस करना स्टार्ट करना है। मैथ के अंदर बॉक्सेस बनाना स्टार्ट करना, जहां मेन क्वेश्चन, जहां मेन आंसर है वहां बॉक्स बनाओ। बॉक्स बनाने के साथ ही जहां तक आपसे सॉल्व हो रहा है वहां तक सॉल्व करो। ये नहीं कि आपने क्वेश्चन देख लिया, अरे ये तो मेरे को इसका फाइनल रिजल्ट आएगा, छोड़ देगा तेरा भाई, नहीं मत छोड़ भाई, जहां तक आ रहा है वहां तक सॉल्व करो, एटलीस्ट कुछ तो मार्क्स मिलेगा।
कुछ तो मार्क्स मिलेगा, तो बिल्कुल छोड़ना नहीं है गाइस। तो ये दिमाग में बिल्कुल रख लेना, बिल्कुल। तो गाइस इन चीजों की प्रैक्टिस करना हमें अभी से स्टार्ट करना है, क्योंकि same to same, same to same ऐसा ही पेपर पैटर्न हमें टेंथ स्टैंडर्ड में मिलने वाला है। अगर अभी आपने थोड़ा अपने आप को मजबूत बना लिया तो इसका बहुत ज्यादा हेल्प टेंथ में होगा। अब ये दिमाग से बिल्कुल हटा देना, अरे सर मेरा तो बहुत कम मार्क्स आ रहा है, टेंथ में ऐसे ही जाके हाल होगा। नहीं भाई, टेंथ में बहुत सारे ऐसे रूल्स होते हैं जिनसे बच्चों के बहुत सारे मार्क्स बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए अपने कॉन्फिडेंस को लो मत करो, हाई करो। बस ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि आपने हार्डवर्क भी नहीं किया, समझ में आया? और बाकी चीजों के लिए तो आपके सर बैठे हुए हैं। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।